हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 8 हिंदी विषय बसंत भाग 3 के अध्याय 6, जिसका नाम है यह सबसे कठिन समय नहीं, के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। हमने आपके नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार अध्याय 1 से लेकर 5 तक सभी के अभ्यास प्रश्न बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिए हैं। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करें। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है कि यह कठिन समय नहीं है, यह बताने के लिए कविता में कौन-कौन से तर्क प्रस्तुत किए गए हैं, स्पष्ट कीजिए। यह कठिन समय नहीं है, इसके लिए कविता के अंदर कौन-कौन से तर्क प्रस्तुत किए गए हैं वो आपको बताने हैं। तो देखें, इसका उत्तर होगा कि यह कठिन समय नहीं है, इसको बताने के लिए कविता के अंदर आपके कौन-कौन से तर्क प्रस्तुत किए गए हैं। तो यह कठिन समय नहीं है, यह बताने के लिए कवि ने निम्नलिखित तर्क दिए हैं। कवि पहला तर्क दे रहे हैं कि अभी भी चिड़िया चोंच में तिनका दबाए उड़ने को तैयार है, क्योंकि वह नीड़ यानी घोंसले का निर्माण करना चाहती है। दूसरा उन्होंने तर्क दिया कि एक साथ झड़ती हुई पत्ती को सहारा देने के लिए बैठा है, एक हाथ अभी भी झड़ती हुई पत्ती को सहारा देने के लिए बैठा है। तीसरा उन्होंने तर्क दिया कि अभी भी एक रेलगाड़ी गंतव्य अर्थात पहुंचने वाले स्थान तक जाती है। चौथा उन्होंने तर्क दिया कि नानी की कथा का आखिरी हिस्सा अभी भी क्या है, बाकी है। उन्होंने अगला तर्क दिया कि अभी भी एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से बचे हुए लोगों की क्या लाएगी, खबर लाएगी। और अगला वो तर्क देते हैं कि अभी भी कोई किसी को कहता है कि जल्दी आ जाओ, सूरज डूबने का समय हो चला है। तो इन सभी तर्क के माध्यम से कविता में कवि ने यह बताने का प्रयास किया है कि यह कठिन समय नहीं है। ठीक, आगे बढ़े। प्रश्न संख्या 2, जो चिड़िया है, चिड़िया चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में क्यों है, वह तिनकों का क्या करती है, लिखिए। इसमें दो प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है कि जो चिड़िया है वो चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में क्यों है, और दूसरा प्रश्न है कि वह उन तिनकों का क्या करती है। तो देखें, कि जो चिड़िया है वो अपनी चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में है। कारण क्या है? कारण है कि सूरज के डूबने का समय हो चुका है और सूरज के डूबने से पहले चिड़िया को क्या करना है? चिड़िया अपने घोंसले को बनाना चाहती है। चिड़िया को अपने घोंसले का काम पूरा करना है सूरज के डूबने से पहले। वह तिनके से अपने लिए घोंसला तैयार करके उसमें अपने बच्चों के साथ क्या करेगी? वो रहेगी। और घोंसला उसके परिवार को क्या करेगा? घोंसला उसके परिवार को सुरक्षा प्रदान करने का काम करेगा। इसीलिए वह घोंसले का निर्माण करना चाहती है। ठीक, आगे बढ़े। तीसरा, कविता में कई बार अभी भी का प्रयोग करके बातें रखी गई है। अभी भी का प्रयोग करते हुए तीन वाक्य बनाइए और देखिए उसमें लगातार, निरंतर, बिना रुके चलने वाले किसी कार्य का भाव निकल रहा है अथवा नहीं निकल रहा। तो यहाँ पर अभी भी शब्द का प्रयोग करके हमने यहाँ पर तीन वाक्य बनाए हैं। मुझे अभी भी सिर दर्द है। दूसरा वाक्य है, अभी भी गांव में बच्चे कई मील पैदल चलकर स्कूल जाते हैं। और तीसरा है, हम अभी भी अंग्रेजी सीख रहे हैं। तो इन तीनों वाक्यों के अंदर किसका भाव आ रहा है? निरंतरता का भाव आ रहा है कि वो कार्य अभी वर्तमान में चल रहा है। ठीक, चौथा, नहीं और अभी भी को एक साथ प्रयोग करके तीन वाक्य लिखिए और देखिए नहीं और अभी भी के पीछे कौन कौन से भाव छिपे हो सकते हैं। आपको नहीं और अभी भी शब्द का एक साथ प्रयोग करते हुए तीन वाक्य बनाने हैं। पहला वाक्य है, नहीं अभी भी मेरी परीक्षा की तैयारी कम है। दूसरा, नहीं अभी भी इमारत का निर्माण नहीं हुआ है। और तीसरा, नहीं अभी भी मेहमान के आने में देर है। तो यहाँ पर ये तीनों कथन है। तो यहाँ पर अभी भी शब्द है वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया का बोध करा रहा है और नहीं से कार्य के नहीं होने का क्या हो रहा है? कार्य के नहीं होने का बोध हो रहा है अथवा पता चल रहा है। नहीं, अभी भी जो शब्द है वो तो निरंतरता का बोधक है कि कार्य अभी वर्तमान में चल रहा है, जबकि जो नहीं शब्द है वो कार्य के न होने के बारे में जानकारी दे रहा है। पांचवा प्रश्न, आप जब भी घर से स्कूल जाते हैं कोई आपकी प्रतीक्षा कर रहा होता है। सूरज डूबने का समय भी आपको खेल के मैदान से घर लौट चलने की सूचना देता है कि घर में कोई आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। प्रतीक्षा करने वाले व्यक्ति के विषय में आप क्या सोचते हैं, अपने विचार लिखिए। तो जो प्रतीक्षा करने वाले व्यक्ति हैं, जो हमारे घर पर हमारी प्रतीक्षा कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, वो हमारे ही कोई प्रियजन हो सकते हैं। मेरे तो दिन की शुरुआत और अंत दोनों ही किसके होता है? दोनों ही माँ के प्यार से ही होता है। सुबह में प्यार से माथा चूमकर जगाने में माँ का प्यार, नाश्ते में बनी पसंद पसंद की चीज़ों में माँ का प्यार, भले बुरे की डांट में माँ का प्यार, सूरज डूबने के बाद खेल के मैदान से घर लौट चलने की सूचना देता माँ का प्यार और जीने का सलीका सिखाता, ये सब क्या है? ये सब माँ का ही प्यार है। ठीक, तो अपने अनुसार लिख सकते हैं कि आपको सबसे ज़्यादा अपने घर में प्यार या प्रेम कौन करता है।
तो इस तरह हमने आपके अध्याय छह के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूँ सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।